गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Dynamic Method Dispatch। और Dynamic Method Dispatch क्या होता है, इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि Dynamic Method Dispatch को क्यों इस्तेमाल करें। सबसे पहले यहाँ पर मैं इंटेलिजे आइडिया में आके एक प्रोग्राम बना लेता हूँ उस चीज़ के लिए। अगर आपने प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो कर लेना, मैं इसको एक्सेस कर रहा हूँ सिर्फ वीडियो नंबर देखने के लिए, ठीक है। फोर्टी नाइन्थ राइट क्लिक करके यहाँ पर न्यू जावा क्लास बनाऊंगा, C W H underscore forty nine underscore. यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि लिखूँगा Dynamic Method Dispatch। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर एक क्लास बनाते हैं और उसका नाम मैं क्लास वन रख रहा हूँ, ठीक है। मैंने रखा इसका नाम क्लास वन। इसमें मैंने, अ, मान लो लिखा पब्लिक वॉइड, अ, नेम, एक नेम नाम का फंक्शन बनाया और यहाँ पर माय नेम इज़ जावा लिख दिया मैंने। और इसके बाद मैं एक और क्लास बनाऊंगा जिसका नाम होगा टू और ये एक्सटेंड करेगी वन को, ठीक है। इसके अंदर भी मैं यही मेथड ओवरराइड कर दूंगा और मैं कहूँगा कि भाई my name is Java in class two, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर ओवरराइड का सिंबल बन के आ रहा है कि आपने इस मेथड को ओवरराइड किया है, कुल मिला के ये बोल रहा है आपसे ये जो जावा है, ठीक है। ये करने के बाद यहाँ पर आप देखो क्लास वन बनाया, क्लास टू एक्सटेंड्स वन बनाया। अब यहाँ पर मान लो एक और मेथड होता, पब्लिक वॉइड ग्रीट होता मान लो, ठीक है, और ये कहता गुड मॉर्निंग यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर मान लो कोई दूसरा मेथड होता, वॉइड लेट अस से, पब्लिक वॉइड स्वागत रख देता हूँ मैं यहाँ पर, और ये मान लो बोलता है आपका स्वागत है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा कि मेन मेथड के अंदर एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा क्लास वन का, ठीक है। तो मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा one O B J is equal to new one, ठीक है। और जब मैं ये करता हूँ तो ये चीज़ रन टाइम में बनती है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो रन टाइम पे बनेगा। तो यहाँ पर जैसे ही मैं इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करूँगा तो ओ बी जे बन जाएगा, वन का एक ओ बी जे बन जाएगा। और मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि जो वन और टू मैंने बनाए हुए हैं, मैं इसका यहाँ पर ग्रीट इस्तेमाल कर सकता हूँ, इसका नेम इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर मैं वन डॉट नेम को कॉल करूँगा, one dot name, sorry O B J नाम से बनाया मैंने, O B J dot name मैं कॉल करूँगा, अगर राइट क्लिक करके इसको रन करूँगा तो आप लोग देखना कि ये ऊपर वाला जो वन है वही कॉल करेगा, जो कि था माई नेम इज़ जावा, ठीक है। एक काम करता हूँ यहाँ पर वन का नाम कर देता हूँ फ़ोन, ठीक है, और टू का नाम कर देता हूँ स्मार्टफोन, तो उससे थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा आप लोगों को। Dynamic method dispatch बता रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। तो जहाँ पे वन था वहाँ पे मुझे फ़ोन कर देना है सिंपल सा, ठीक है। Copy paste paste control S to save, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि फ़ोन का एक रेफरेंस बनाया और मैंने कहा कि इसको बराबर कर दो न्यू फ़ोन के। तो जब हम रेफरेंस बना रहे हैं तो इस चीज़ को आप ऐसा समझ लो, हम कह रहे हैं कि ओबीजे एक फ़ोन है। कौन सा फ़ोन है? ये वाला फ़ोन है, ठीक है। कुछ ऐसा समझ लो आप, ओबीजे एक फ़ोन है, ये वाला फ़ोन है। यही ओबीजे किसी दूसरे फ़ोन को भी रेफ़र कर सकता है, यही ओबीजे किसी तीसरे फ़ोन को भी रेफ़र कर सकता है। मान लो ये वाला जो ऑब्जेक्ट है वो है आपका नोकिया ग्यारह सौ, हो सकता है कि जो ओबीजे है वो कोई दूसरा फ़ोन को रेफ़र करता हो, मान लो नोकिया एन सेवेंटी टू, ठीक है। और मान लो यही फ़ोन जो है नोकिया छियासठ सौ को जो है रेफ़र करता हो। अब अगर मैं स्मार्टफोन की बात कर रहा हूँ तो मान लो मैं स्मार्टफोन इसको नहीं मानता हूँ, मान लो मैं नोकिया ग्यारह सौ का स्मार्टफोन नहीं मानता हूँ, मैं स्मार्टफोन मानता हूँ किसी ऐसे फ़ोन को जो कि अभी भी सैमसंग का एम ट्वेंटी वन और ये सारे जो नए नए फ़ोन आ रहे हैं उनको मैं स्मार्टफोन मानता हूँ, जिसमें कि एक्चुअल में मैं एम पी थ्री म्यूज़िक और वो सब सुन सकता हूँ। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये एक फ़ोन है? आप मुझे बताओ, क्या मैं ये बोल सकता हूँ? देखो ये दोनों चीज़ें तो अलाउड है, ये तो अलाउड है, तो आपको पता है, ये अलाउड है, ये भी अलाउड है, ऐसा करना भी जावा में अलाउड है। भाई ऑब्जेक्ट ही तो बना रहे हो कोई, आप लोग यहाँ पर कोई पाप थोड़ी ना कर रहे हो, ये दोनों ऑब्जेक्ट तो आप बना ही सकते हो। लेकिन अगर मैं इन दोनों के अलावा कुछ ऐसा बना दूं ऑब्जेक्ट, मैं कहूँ मैं ये बना रहा हूँ phone OBJ is equal to, ज़रा इसको भी कमेंट आउट कर देते हैं, यहाँ पर इसको भी कंट्रोल एक्स करके यहाँ पर डाल के कमेंट आउट कर देते हैं <coughs> कुछ इस तरह से, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिखा phone OBJ is equal to new phone, smartphone S M OBJ is equal to new smartphone, और यहाँ पर ओबीजे डॉट नेम मैंने किया था, इसको मैंने कर दिया कमेंट आउट। क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? आप लोगों को ये क्या कर दिया यार, ये तो, ये तो हमने देखा ही नहीं कभी। आपने यहाँ पर फ़ोन का रेफरेंस बनाया और उसको बराबर कर दिया न्यू स्मार्टफोन के, ये तो एरर होना चाहिए ना, लेकिन टू योर सरप्राइज देखो यहाँ पर मैं इसको रन करूँगा तो ये बिल्कुल भी कोई एरर मुझे नहीं देगा। देखा आपने, इसने एरर नहीं दिया। इसका मतलब क्या हुआ समझे दया? इसका मतलब ये हुआ कि OBJ is equal to new smartphone जब आप करते हो तो आप लोग का अगर जो रेफरेंस है वो सुपर क्लास का है और ऑब्जेक्ट सब क्लास का है तो आप ये कर सकते हो। क्या आप उल्टा कर सकते हो? क्या आप ऐसा कह सकते हो smartphone OBJ two is equal to new phone? क्या आप ऐसा कर सकते हो? नहीं, देखो अंडरलाइन आ गई यहाँ पर, ये कह रहा है कि भाई आप ऐसा नहीं कर सकते। क्या आप नोकिया ग्यारह सौ को एक स्मार्टफोन बोल सकते हो? तो गलत हो जाएगा ना। कुछ ऐसा समझ लो इसको। ये मैं आप लोगों को याद करने का तरीका बता रहा हूँ, ठीक है, कि अगर आप कंफ्यूज हो गए इस चीज़ में कि किसका ऑब्जेक्ट किसके रेफरेंस को आप बराबर कर सकते हो, तो आप लोग को यहाँ पर पता होना चाहिए कि जो आपकी सुपर क्लास का रेफरेंस है, यानी कि ओबीजे सुपर क्लास का रेफरेंस है, ये बराबर हो सकता है सब क्लास के ऑब्जेक्ट के, लेकिन सब क्लास का रेफरेंस सुपर क्लास के ऑब्जेक्ट के बराबर नहीं हो सकता। तो ये नॉट अलाउड यहाँ पर लिख देते हैं। और इसका जो रीज़न है वो कुछ आप ऐसा समझ लो कि फ़ोन जो है, इसको आप फ़ोन कह सकते हो। अगर ये मान लो एक स्मार्टफोन है, लेट अस से नोकिया, नोकिया के तो नहीं है स्मार्टफोन अभी मेरे दिमाग में होंगे, मेरे दिमाग में नहीं है, तो सैमसंग का एम ट्वेंटी वन मान लो एक स्मार्टफोन, और ऑब्जेक्ट जो है वो फ़ोन का है। क्या आप ये कह सकते हो फ़ोन उठाकर दे दो तो वो वैलिड होगा। लेकिन अगर ग्यारह सौ पड़ा हुआ है नोकिया ग्यारह सौ, क्या आप ये कह सकते हो स्मार्टफोन उठा के दे दो? आपसे जो उठाने वाला है, जो बंदा उठा रहा है आपको उठा के दे रहा है, वो कहेगा भाई ये स्मार्टफोन थोड़ी ना है, क्या सटिया गए हो, ठीक है। तो वो आपसे ये बोल सकता है। तो smartphone O B J two is equal to new phone ये अलाउड नहीं है, ठीक है। चलो बढ़िया, हमें ये पता है, हमने अभी देखा इनहेरिटेंस में कि अगर मैं फ़ोन का ऑब्जेक्ट बना के ग्रीट और नेम कॉल करूंगा तो फ़ोन के ग्रीट और नेम कॉल होंगे। अगर मैं यहाँ पर स्मार्टफोन का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो स्मार्टफोन का स्वागत और नेम कॉल होंगे, इसमें कोई भी हमको कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन अगर मैं ऐसा कर देता हूँ, जो कि हमने अभी देखा कि अलाउड है, यस इट इज़ अलाउड, अगर हमने ये किया और उसके बाद हम क्या करें, हम बोले ओबीजे डॉट ग्रीट, ठीक है, तो ग्रीट कौन सा रन होगा? या ग्रीट तो एक ही है तो गुड मॉर्निंग वाला ही रन होगा, कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। रन करूंगा इसको तो ग्रीट तो एक ही है ना, तो वही रन हो जाएगा गुड मॉर्निंग, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। अच्छा, नेम यहाँ पर दो दो हैं, एक ये है और एक ये है। नेम कौन सा रन होगा, ये वाला रन होगा या ये वाला रन होगा? अब आप सोचोगे कि यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है, यानी कि जो रेफरेंस है वो है फ़ोन का, लेकिन जो एक्चुअल ऑब्जेक्ट क्रिएट हो रहा है वो हो रहा है स्मार्टफोन का। तो स्मार्टफोन का ग्रीट रन होगा या फिर आपका इसका ग्रीट रन होगा, सॉरी नेम रन होगा, ग्रीट नहीं name, name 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 not greet, क्योंकि नेम ओवरराइट कर रखा है मैंने, ठीक है। तो ये एक काम करते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन को कम करने के लिए इसका नाम ऑन रख देते हैं। फंक्शन का देखो नाम कुछ भी रख सकते हो, मैं यहाँ पर ऑन लिख देता हूँ, टर्निंग ऑन फ़ोन, और यहाँ पर लिख देते हैं टर्निंग ऑन स्मार्टफोन। इससे ना फील आएगी आप लोगों को। मैंने नेम चेंज करके इसको फ़ोन क्यों कर दिया यहाँ पर स्मार्टफोन, इसलिए किया क्योंकि आप लोगों को फील आएगी। इससे देखना कैसे। अब मान लो मैं यहाँ पर ऑन रन करता हूँ तो आप बताओ किसका क्या चीज़ ऑन होनी चाहिए। अगर आप कहते हो अपने दोस्त से कि यार वो ज़रा फ़ोन उठा देना, एक्चुअल में वो स्मार्टफोन है, वो सैमसंग का एम ट्वेंटी वन है, ठीक है। आप उससे कहते हो भाई ज़रा उठा के देना, उसने आपको उठा के दे दिया। अब आप उससे कहते हो कि यार ज़रा इसको ऑन करना, तो क्या ऑन होगा?
वही ऑब्जेक्ट ही तो ऑन होगा ना, यानी कि जो फ़ोन है वही तो ऑन होगा ना, स्मार्टफोन है वो एक्चुअल में, तो फ़ोन का ऑन रन होगा या स्मार्टफोन का ऑन रन होगा? स्मार्टफोन का ऑन रन होगा। ऐसे करके याद कर लो, किसका किसका रन होगा? ऑब्जेक्ट का रन होगा, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसका रन होगा, रेफरेंस का रन नहीं होगा मेथड। तो वो स्मार्टफोन का मेथड रन होगा। तो टर्निंग ऑन स्मार्टफोन लिख कर आएगा, यहाँ पर रन करके दिखाता हूँ, ये देखो टर्निंग ऑन स्मार्टफोन यहाँ पर लिख कर आया। इसी को कहते हैं Dynamic Method Dispatch. और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म करने के लिए ये बहुत ज़्यादा सहायक होता है। अच्छा, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म क्यों? आप तो कहोगे कि यार ये तो मुझे पता है कि भाई यहाँ पर ऑब्जेक्ट का रन होता है तो मुझे पहले से पता है। देखो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म इसको इसलिए बोला जाता है क्योंकि जो ऑब्जेक्ट का क्रिएशन होता है वो रन टाइम पे होता है। जब आपने न्यू लिखा, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ऑब्जेक्ट का क्रिएशन होगा रन टाइम पर, जब प्रोग्राम रन हो रहा होगा तब, ठीक है। तो जब आप phone OBJ is equal to new smartphone लिखते हो तो जो आपका यहाँ पर ऑब्जेक्ट का क्रिएशन है, एक्चुअल में ऑब्जेक्ट तब बनेगा जब आपका प्रोग्राम रन हो रहा होगा, ठीक है। तो नोट्स में भी यही लिखा है मैंने आप लोगों के लिए कि याद रहे, consider following inheritance hierarchy. Super से सब बना, सुपर में एक मैथ वन है और मैथ टू है, सब में एक मैथ टू है जिसको ओवरराइट किया गया ऑब्वियसली, क्योंकि सुपर में भी मैथ मैथ टू था, यहाँ भी मैथ टू है, तो यहाँ का मैथ टू को ओवरराइट कर दिया गया है। और सब में एक मैथ थ्री भी है, ठीक है, वो उसका अपना मेथड है, उससे आपको कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए। सिनेरियो वन देखो, super OBJ is equal to new sub, आपने रेफरेंस यूज किया फोन का, ऑब्जेक्ट बना दिया स्मार्टफोन का, तो आप एक स्मार्टफोन को फ़ोन पुकार सकते हो, यानी कि आप उसको फ़ोन बोल के रेफर कर सकते हो। इसका मतलब आप फ़ोन का रेफरेंस ले सकते हो। तो आप यहाँ पर super OBJ is equal to new sub लिख सकते हो। और इस चीज़ को याद करने का एक और तरीका बताता हूँ। वैसे ये स्मार्टफोन फ़ोन वाली एनालॉजी तो मोर देन इनफ है मेरे हिसाब से, लेकिन तब भी आपको अगर रटना है थोड़ा सा, कुछ लोग होते हैं रटने में थोड़ा अच्छे होते हैं, nothing wrong about that, memorise मुझे शब्द यूज़ करना चाहिए, मेमोराइज करने में लोगों को कभी-कभी आसानी हो जाती है, तो उनके लिए सुपर सब याद कर लो। अगर लेफ्ट साइड में सुपर दिख रहा है, राइट साइड में सब दिख रहा है, मतलब अलाउड, इसका उल्टा नॉट अलाउड, ऐसे करके समझ लो आप, ठीक है। तो ये चीज़ अलाउड है, super OBJ is equal to new sub allowed है। अरे यहाँ पर हमने देखा ना, सुपर क्लास का ऑब्जेक्ट, सॉरी सुपर क्लास का रेफरेंस और सब क्लास का ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये जब आप करोगे तो ये अलाउड है, देख लो यहाँ पे लिखा है मैंने अलाउड। अब एक बार अलाउड है तब बात आती है इसकी कि भाई मेथड टू रन होगा, मेथड टू इसका रन होगा, मेथड टू इसका रन होगा, किसका रन होगा। तो जब आप यहाँ पर O B J dot meth two लिखते हो तो किसका रन होगा, जो ऑब्जेक्ट है सबका रन होगा, ये वाला जो टू है वो रन होगा। तो यहाँ पर देखो मैंने टू लिखा हुआ है कि ये वाला रन होगा, टू इज कॉल्ड, यानी कि इसका कोड एग्जीक्यूट होगा जो कोड इसमें लिखा हुआ है सब वाले में। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट सबका है। और इसकी वजह मैंने आप लोगों को बता दी, रियल वर्ल्ड से बहुत ज़्यादा मेल झोल खाता है ये।
जब आप किसी दोस्त से कहते हो कि फ़ोन उठा दे और एक्चुअल में जो चीज़ आप उठाने को बोल रहे हो वो स्मार्टफोन है, तो वो चीज़ लागू तो होती है, वो आपको फ़ोन उठा कर दे देगा। जब आप उसको ऑन करोगे फ़ोन को तो स्मार्टफोन ऑन होगा या फ़ोन ऑन होगा? स्मार्टफोन ऑन होगा, क्योंकि वो स्मार्टफोन था, इसलिए स्मार्टफोन के मेथड्स रन होंगे, यानी कि जिसका ऑब्जेक्ट है उसके मेथड्स रन होंगे। इसलिए मैंने यहाँ पर देखा टू ये रन है। अब एक कैच और है यहाँ पर, एक कैच और ये है कि आपने क्योंकि कहा है कि ये एक फ़ोन है, आपने तो कहा ये एक फ़ोन है, तो आप अपने दोस्त से अगर कहो कि भाई ज़रा इस फ़ोन में म्यूज़िक बजाना, वो कहेगा फ़ोन में म्यूज़िक बजाना? आप कहोगे हाँ स्मार्टफोन में म्यूज़िक बजा दे, वो कहेगा अभी तुमने तो कहा फ़ोन है, तुमने तो फ़ोन से रेफर किया इसको, मैं म्यूज़िक नहीं बजाऊंगा। अगर तुमने स्मार्टफोन कहा होता तो मैं म्यूज़िक ज़रूर बजाता, अब तो मैं कद्दू भी नहीं बजाऊंगा म्यूज़िक। तो आपको म्यूज़िक बजाने के लिए क्या करना होगा, आपको म्यूज़िक बजाने के लिए ये भी स्मार्टफोन का रेफरेंस बना के स्मार्टफोन का ऑब्जेक्ट बनाना होगा, तब आप इसका मेथड कॉल कर पाओगे जो कि इसमें नहीं है। आप सिर्फ वही मेथड कॉल कर सकते हो जो सुपर क्लास में है, अगर आप ऐसा कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को एग्जाम्पल दूँ तो मेरा जो फ़ोन है उसमें एक तो स्वागत मेथड है, एक ऑन मेथड है, ठीक है, सॉरी स्मार्टफोन में। और फ़ोन में कौन कौन से मेथड है, ग्रीट और ऑन। मान लो इस स्वागत को ना मैं म्यूज़िक कर देता हूँ, थोड़ा सा ना जो हम बातें कर रहे हैं उससे थोड़ा मेल जोल खाएगा, इसको मैं प्लेइंग म्यूज़िक लिख देता हूँ, ठीक है। और ये मैंने ऑन कर दिया, और ग्रीट का भी मैं नाम कुछ और कर देता हूँ, मान लो मैं शो टाइम कर देता हूँ, ठीक है, टाइम इज़ एट ए एम, ठीक है, मान लो मैंने ऐसे लिख दिया है। बहुत ही सिंपल सी क्लास बना रहा हूँ आप लोगों को एग्जाम्पल देने के लिए, ठीक है। मैंने यहाँ पर इसको मैं शो टाइम ही कर देता हूँ, मैं शो टाइम रन कर सकता हूँ इस पर, इस ऑब्जेक्ट पर। देखो यहाँ पर रेफरेंस है फ़ोन का, ऑब्जेक्ट है स्मार्टफोन का, यानी कि आप एक स्मार्टफोन को फ़ोन कहकर पुकार रहे हो, पुकार सकते हो, लोग पुकारते ही हैं, कहते हैं यार फ़ोन गिर गया, पता है मैं सब्जी लेने गया था, किसी ने फ़ोन निकाल लिया, ये थोड़ी बोलते हैं मेरा स्मार्टफोन निकाल लिया, कहते हैं फ़ोन निकाल लिया। लेकिन अगर आप अपने दोस्त से बोलो कि यार ज़रा फ़ोन उठाना, वो बोलेगा हाँ मैंने उठाया फ़ोन। अब आप उसे कहोगे इसमें गाना बजाना, तो आपका दोस्त आपसे कहेगा कि यार गाना तो लेकिन स्मार्टफोन में बजता है, तो बोलेगा हाँ इसमें बजेगा ना, बजा। वो बोलेगा लेकिन यार तुमने तो बोला कि फ़ोन, फ़ोन में गाना बजाओ, नहीं मैं नहीं बजाऊंगा, अगर तुम स्मार्टफोन बोलते तब मैं बजाता। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब आप ओबीजे डॉट प्ले म्यूज़िक करोगे, प्ले म्यूज़िक ही था ना, क्या नाम रखा था मैंने फंक्शन का, म्यूज़िक रखा था यार सिर्फ, ठीक है। तो ये देखो रेड कलर की लाइन यहाँ पे पहले ही आ गई, लेकिन तब भी रन करके एरर दिखा देता हूँ। कह रहा है कि भाई variable OBJ of type phone, और यहाँ पर आप म्यूज़िक उसमें रन कर रहे हो, नहीं कर सकते आप ऐसा, ये बोल रहा है। बाकी आप कुछ भी कर लो, ये नॉट अलाउड है, ठीक है।
अलाउड। अब इसको कहते हैं Dynamic Method Dispatch, यानी कि जो मेथड है वो रन टाइम पे डिसाइड होता है कौन सा रन होना है, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट आपका रन टाइम पे बनता है, ठीक है। तो यही है dynamic method dispatch. I hope आप लोगों को समझ में आ गया। आप लोग यहाँ पर शो टाइम रन कर सकते हो, आप ऑन रन कर सकते हो, आप इसका, इसका वाला ऑन रन कर सकते हो, यानी कि आपका जो ऑन रन होगा यहाँ पर वो ये वाला रन होगा, ये वाला रन नहीं होगा, टर्निंग ऑन फोन नहीं, टर्निंग ऑन स्मार्टफोन रन होगा। देख लो आप लोग, टर्निंग ऑन स्मार्टफोन रन होगा। टाइम इज एट ए एम जो आपकी सुपर क्लास का मेथड था वो भी रन हो गया, लेकिन ये आपका रन नहीं होगा, ठीक है। तो ये एक अच्छा रियल वर्ल्ड एग्जाम्पल ले लिया हमने फ़ोन स्मार्टफोन का। और यहाँ पर अगर आप लोग देखो तो मैंने आप लोगों को एक एक बात लिख के बता रखी है कि भाई super OBJ is equal to new sub करोगे अगर तो ये अलाउड है, जावा आपसे कोई शिकायत नहीं करेगा। लेकिन अगर आप उसमें मैथ थ्री कॉल करोगे, यानी कि एक ऐसा मेथड जो कि सुपर में नहीं है लेकिन सब में है, अगर आप ये मेथड रन करने की कोशिश करोगे तब ये रन नहीं होगा। मैंने रियल वर्ल्ड एनालॉजी देके भी समझा दिया और वैसे भी आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। वैसे रियल वर्ल्ड एनालॉजी बहुत अच्छी है रिकॉल करने के लिए। मैं बताता हूँ, कभी भी मुझे ना एग्जाम में Dynamic Method Dispatch वगैरह ये सब करना होता था तो मैं क्या करता था कि लिख लेता था यहाँ पे, या लिखता था फ़ोन या लिखता था स्मार्टफोन, नीचे एरो बनाता था। <laughs> उसके बाद एक दो मेथड फ़ोन में लिखता था, एक दो मेथड स्मार्टफोन में लिखता था। फिर मैं ऐसे करके लिख देता था कि भाई phone O B J is equal to new smartphone, और मुझे क्लियर हो जाता था। ये वाला एग्जाम्पल इतना पावरफुल है ना, इतना पावरफुल है कि आपको भी मज़ा आ जाएगा। आप जब लिखोगे कभी पेपर पे, आपको सारी बातें जो जो यहाँ पे हुई है ना, अभी हमने डिस्कस करी है, वो सब रिकॉल हो जाएंगी। और इस बात की गारंटी है मेरी, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने भी रिकॉल करने की कोशिश की हुई है आठ आठ महीने तक। अगर आप लोग Dynamic Method Dispatch वाली कॉन्सेप्ट के टच में नहीं रहे और उसके बाद आप उसको रिकॉल करने की कोशिश कर रहे हो तो ये एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा कारगर साबित होता है, ठीक है। यही है dynamic method dispatch. I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया। और काफ़ी क्वेश्चन आते हैं यार, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं इस चीज़ पे कि कौन सा मेथड रन होगा बताओ, रन टाइम पे होगा ये काम या फिर कंपाइल टाइम पे होगा, इस तरह के। जब भी न्यू लिखा है तो भाई रन टाइम में बनता है ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आप लोगों को आनी चाहिए। तो Dynamic Method Dispatch में बस इतना ही है and I think this should be enough आप लोगों की एक अंडरस्टैंडिंग के लिए। सो, ये चीज़ रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म के लिए सहायक होती है। पॉलीमॉर्फिज्म का मतलब एक चीज़ उसकी डिफरेंट फॉर्म्स, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट एक स्मार्टफोन को भी रेफ़र कर सकता है, ये ऑब्जेक्ट एक फ़ोन को भी रेफ़र कर सकता है, ठीक है। हमने ओवरलोडिंग में भी देखा पॉलीमॉर्फिज्म, ओवरराइडिंग भी एक तरह का पॉलीमॉर्फिज्म है। I hope कि ये चैप्टर आप लोगों को समझ में आ गया। यार अगर किसी ने प्लेलिस्ट अभी भी एक्सेस नहीं करी है ना तो इसको खोल के बुक मार्क करो, सेव करो। वैसे अभी तक तो सबने कर ली होगी। आ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। I hope आप लोगों को अच्छा लगा वीडियो, और इसका जो पीडीएफ है वो जल्दी मिल जाएगी आप लोगों को। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं यार पीडीएफ दे दो, पीडीएफ दे दो, दे दूंगा, दे दूंगा, दे दूंगा, थोड़ा सा सब्र करो, दे दूंगा, आपके लिए ही लिखी है।
हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको अगली वीडियो में मिल जाए पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.